Welcome back बच्चों। आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश की जो supplementary reader book है Footprints without feet से पहला lesson A Triumph of surgery. इस बुक से भी आपके एग्ज़ाम में कुछ क्वेश्चंस आएंगे जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप भी हो सकते हैं और सब्जेक्टिव टाइप भी हो सकते हैं। Mean chapter A Triumph of surgery. Surgery जैसा कि हम जानते हैं, सर्जरी क्या है, एक टाइप का ट्रीटमेंट, ऑपरेशन भी जिसे हम कहते हैं, और ट्रायम्फ मतलब होता है विजय। तो इस चैप्टर में बताया गया है कि किस तरह से एक वेटरनरी डॉक्टर जो है, एक जो पशु चिकित्सक है, वो किस तरह से ट्रिकी नाम के डॉग को ठीक करता है, उसकी बीमारी से किस तरह से रिकवर करता है।
Veterinary.
इस चैप्टर पे जो रीड एंड फाइंड आउट करके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन दिए गए हैं, पहले हम उनको सॉल्व करते हैं। So this is our first question. The question is, why is Mrs Pumphrey worried about Tricki? जो मिसेस पम्फ्रे थी, जो कि ट्रिकी यानी कि डॉग की मिस्ट्रेस थी, मालकिन थी, वो ट्रिकी के लिए वरीड, वरीड मीन्स होता है चिंतित होना, परेशान होना, तो वो ट्रिकी के लिए वरीड क्यों थी? Answer is Mrs Pumphrey was worried about Tricki. इतना पोर्शन आपको आपके क्वेश्चन से मिल जाएगा। Mrs Pumphrey was worried about Tricki. Mrs Pumphrey Tricki के लिए वरीड थी, परेशान थी, because she thought that he was suffering from malnutrition. क्योंकि उन्हें ये लगता था, she thought, वो ऐसा सोचती थी कि जो ट्रिकी है, he was suffering from malnutrition. Malnutrition मतलब होता है लैक ऑफ न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन की कमी होना, जिसे हम हिंदी में कुपोषण भी कहते हैं। तो उन्हें ऐसा लगता था कि ट्रिकी जो है वो माल न्यूट्रिशन यानी कुपोषण से सफरिंग, पीड़ित है, इसलिए दैट मेड हिम वीक। यहाँ पर वीक लिखा हुआ है, आप यहाँ पे लिख लीजिएगा दैट मेड हिम वीक, यहाँ पर वीक आएगा, जिसके कारण वह वीक हो गया है। कौन सा वाला weak? W E A K, W E A K, weak, कमज़ोर वाला। तो उन्हें ये लगता था कि he was suffering from malnutrition, वो कुपोषण से पीड़ित है, दैट मेड हिम वीक, जिसने, जिसके कारण वो वीक हो गया है, कमज़ोर हो गया है, इसलिए वो ट्रिकी के लिए वरीड थी। Second question is, what does she do to help him? उसे हेल्प करने के लिए उनने क्या किया? What does she do to help him? Is she wise in this? और उसी में फर्दर वो पूछ रहा है कि is she wise in this? Wise means होता है बुद्धिमान। जो उनने किया उसको ठीक करने के लिए, क्या वह उसमें उनने बुद्धिमानी का काम किया?
Answer is, in order to help him she started giving him some extra to eat between meals. In order to, that means होता है के लिए। In order to help him, उसे हेल्प करने के लिए she started, उनने शुरू किया। क्या शुरू किया? Giving him some extra to eat between meals. जो उसका भोजन था, ब्रेकफास्ट और लंच, लंच और डिनर, तो उन, उस मील्स के बीच में भी, उस मील्स के बीच में भी उनने कुछ एक्स्ट्रा खाना देना शुरू कर दिया। मतलब ब्रेकफास्ट और लंच के बीच में भी उसको कुछ वो एक्स्ट्रा खाने को दे देती थी। तो इस तरह से उनने एक्स्ट्रा उसको खाना देना शुरू कर दिया। अभी हमें ये भी बताना है कि is she wise in this, क्या ये काम, अ, दिमाग वाला था, बुद्धिमानी का काम था? And the answer is no, she was not wise in doing so. ऐसा करना बुद्धिमानी का काम नहीं था। This is the third question, who does I refer to in this story? इस स्टोरी में आई किसके लिए रिफ़र हुआ है, किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? जो I word आ रहा है वो किसके लिए यूज़ किया गया है? And the answer is I refers to the narrator. Narrator जो स्पीकर है, जो कहानी को सुनाने वाला है, जो स्टोरी टेलर है। तो I refers to the narrator. I narrator के लिए यूज़ हुआ है, जिनका नाम है mister James Herriot and he is a veterinary doctor. वो एक पशु चिकित्सक हैं, एनिमल को ट्रीट करने वाले एक डॉक्टर हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है is the narrator as rich as Tricki's mistress. पूछा जा रहा है कि जो नरेटर है, जो स्टोरी टेलर है, वो क्या ट्रिकी की मिस्ट्रेस की तरह रिच है? क्या वह उतना रिच है जितना कि ट्रिकी की मिस्ट्रेस है, ट्रिकी की मालकिन जितना, अ, रिच यानी अमीर है? तो ऑब्वियसली हमने देखा कि वो इतना रिच नहीं था। तो हम आंसर क्या लिखेंगे? We will write no, the narrator is not as rich as Tricki's mistress. Narrator is not as rich, वो इतना रिच नहीं है जितनी ट्रिकी की मिस्ट्रेस, ट्रिकी की मालकिन थी। Next question is how does he, he, he का मतलब है doctor mister Herriot, how does he treat the dog? उनने डॉग को कैसे ट्रीट किया, कैसे उसका उपचार किया? Answer is he took Tricki to the hospital and made him mix with other dogs. वो ट्रिकी को हॉस्पिटल लेकर के गए and made him mix with other dogs, और जो उनकी सर्जरी में जो दूसरे डॉग थे उनके साथ उसे मिक्स किया, उनके साथ उसको मिला करके रखा।
He did not pamper him. Pamper मतलब लाड़ प्यार देना। तो उनने ट्रिकी को बिल्कुल भी पैम्पर नहीं किया, उसे बिल्कुल भी लाड़ प्यार नहीं दिया, मतलब उसे सुख सुविधाएँ नहीं दी, उनने उसको एक नॉर्मल तरीके से वहाँ पर रखा। इस तरीके से उनने ट्रिकी को ट्रीट किया। रीड एंड फाइंड आउट में ही अगला क्वेश्चन है, why is he tempted to keep Tricki on as a permanent guest. Tempted means होता है, टेम्पटेड मीन्स होता है लालच करना। उन्हें ट्रिकी को एज परमानेंट गेस्ट, एक परमानेंट गेस्ट की तरह रखने का लालच क्यों आया? वो ऐसा लालच क्यों कर रहे थे कि ट्रिकी को परमानेंट गेस्ट की तरह सर्जरी में रख लेना चाहिए? वो अपने हॉस्पिटल में ट्रिकी को रखने का लालच क्यों कर रहे थे? Answer is Mister Herriot is tempted to keep Tricki on as a permanent guest. इतना पोर्शन क्वेश्चन से ही है, इसे आपको याद करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। वाई और इसको हम छोड़ देंगे, ही की जगह हम लिख देंगे मिस्टर हैरियट, उसके बाद का जो पोर्शन है वो सेम आ जाएगा। तो हम ही भी लिख सकते हैं, he tempted to keep Tricki on as a permanent guest because, क्योंकि, because of the good food and wine he is enjoying in Tricki's name. Tricki की जो मिस्ट्रेस थी वो ट्रिकी के लिए एग्स, वाइन, ब्रांडी ये सारी चीज़ें भेजती थी। तो ये सारी चीज़ें वो ट्रिकी को देने की बजाय खुद ही उसे इंजॉय करते थे, क्योंकि ट्रिकी को इन सारी चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं थी। तो इन सारी चीज़ों को, फूड, वाइन, ये सारी चीज़ें जो वो इंजॉय कर रहे थे ट्रिकी के नाम पर, इसके कारण वो ट्रिकी को परमानेंट गेस्ट के रूप में रखना चाहते थे। He does not want to lose the luxurious inflow of fresh eggs, wine and brandy. जो एग्स, वाइन और ब्रांडी का जो ये जो इनफ्लो था, जो ये लग्जूरियस चीज़ें उनको मिल रही थी, इसे वो लॉस नहीं करना चाहते थे। That's why he tempted to keep Tricki on as a permanent guest. इसलिए वो ट्रिकी को परमानेंट गेस्ट की तरह अपने सर्जरी में, अपने हॉस्पिटल में रखना चाहते थे। Next question is, why does Mrs Pumphrey think the dog's recovery is a triumph of surgery? Mrs Pumphrey को ये क्यों लगता था कि डॉग का जो रिकवर, डॉग की जो रिकवरी थी, डॉग का जो ठीक होना था, ये सर्जरी की ट्रायम्फ थी, यानी कि सर्जरी की जीत थी, ऐसा उन्हें क्यों लग रहा था? And the answer is Mister Herriot had taken the dog to the surgery. Mister Herriot जो डॉक्टर थे वो डॉग को सर्जरी, अच्छा यहाँ पे सर्जरी का जो यूज़ हुआ है वो किस सेंस में हुआ है? वो जगह जहाँ वो डॉग्स को ट्रीट करते थे, उनका जो हॉस्पिटल था। तो मिस्टर हैरियट जो है वो डॉग को सर्जरी ले गए and kept him there for a fortnight.
Fortnight.
Fortnight मतलब होता है फिफ्टीन डेज़ का टाइम। तो वो डॉग को अपने साथ सर्जरी ले गए और वहाँ उनने उसे for a fortnight fifteen days के लिए रखा।
Fortnight.
The dog recovered soon. अब जो डॉग था ट्रिकी जो था रिकवर्ड सून, वो जल्दी ही ठीक होने लगा। Mrs Pumphrey thought, Mrs Pumphrey को ये लगा that the dog underwent a surgery. Mrs Pumphrey को क्या समझ में आया कि the dog जो ट्रिकी था अंडरवेंट अ सर्जरी, उसका ऑपरेशन हुआ है, उसकी सर्जरी हुई है, उसका एक पार्टिकुलर ट्रीटमेंट हुआ है। तो इस कारण से that made Mrs Pumphrey to think that dog's recovery was a triumph of surgery. और चूँकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि डॉग अंडरवेंट अ सर्जरी, उसकी सर्जरी हुई है, that made, इसके कारण मिसेस पम्फ्रे को लग रहा था कि जो डॉग की रिकवरी है ये ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी यानी कि सर्जरी की ही जीत है। Now these are long type questions that are given after the chapter. Chapter के बाद में जो थिंक it out के बारे अंदर जो क्वेश्चंस दिए गए हैं लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, अब हम उनको सॉल्व करते हैं। The first question is what kind of a person do you think the narrator a veterinary surgeon is. आपको क्या लगता है जो नरेटर है, जो कि एक वेटरनरी सर्जन भी है, एक पशु का डॉक्टर भी है, वो किस टाइप का पर्सन है? What kind of, what kind of मतलब किस तरह का, what sort of, what kind of, what type of, किस प्रकार का व्यक्ति है। Would you say he is tactful as well as full of common sense. क्या आप ये कहोगे कि वो एक टैक्टफुल और full of common sense, common sense से भरा हुआ व्यक्ति है? Answer is the narrator a veterinary surgeon is a capable and wise doctor. वो किस तरह के थे? जो नरेटर है, जो कि एक वेटरनरी सर्जन है, he is a capable, capable योग्य, एबल, कैपेबल और वाइज डॉक्टर है, बुद्धिमान डॉक्टर हैं। He handles Tricki properly which shows that he is sincere about his profession. उनने ट्रिकी को प्रॉपरली हैंडल किया, बहुत अच्छे से उसको, उसकी देखभाल की, which shows, जो कि ये बताता है, जो ये दर्शाता है दैट कि he is a sincere about his profession, वो अपने प्रोफेशन, अपने ड्यूटी के प्रति काफ़ी सिंसियर हैं। He does not operate upon the dog unnecessarily and cures him by altering his diet and activities. उनने डॉग को अननेसेसरीली, अननेसेसरी यानी अनावश्यक, अननेसेसरीली उनने डॉग को ऑपरेट नहीं किया, उसकी सर्जरी नहीं की, क्योंकि उसकी सर्जरी करना नेसेसरी नहीं था। एंड क्योर्स हिम, क्योर यानी इलाज करना, ट्रीट, ट्रीटमेंट करना। Cures him by altering his diet, उन, उसकी जो डाइट थी, उसका जो भोजन का तरीका था, उसे उनने अल्टर यानी चेंज कर दिया, उसे बदल दिया।
एंड एक्टिविटीज़, साथ ही साथ उसकी, उस डॉग की जो एक्टिविटीज़ थी, जो उसकी दिनचर्या थी, उससे भी उन्हें अल्टर किया यानी चेंज किया। लास्ट में ये जो पूछा जा रहा है कि would you say that he is a tactful as well as full of common sense, तो आपको बस एक लाइन और लिख देनी है, yes I think, yes I think, आप यहाँ से फिर शुरू कर दो, yes I, I think he is a tactful as well as full of common sense. तो ये जो पोर्शन है इसको आप आंसर के तौर पर लिख सकते हो, yes I think he is a tactful as well as full of common sense. Second question is, do you think Tricki was happy to go home? आपको क्या लगता है जब ट्रिकी ठीक हो गया, उसकी मिस्ट्रेस उसको लेने आई, तो क्या वो घर जाने पर खुश हुआ? What do you think will happen ना नाउ? अब उसके बाद क्या होगा जब वो अपने घर पहुंचता है, आफ्टर that वहाँ पे क्या होगा ये भी आपको बताना है। Answer is yes, Tricki was happy to go home again. हाँ, ट्रिकी घर वापस जा कर के खुश था। The moment he saw his mistress, जैसे ही वो अपनी मिस्ट्रेस को, अपनी मालकिन को देखता है, he took off from narrator's arm and went into Mrs Pumphrey's lap. जैसे ही वो अपनी मिस्ट्रेस को देखता है तो वो टुक ऑफ, कूद जाता है नरेटर के आर्म से, नरेटर की गोद से वो कूद जाता है and went into Mrs Pumphrey's lap, और जाकर अपनी मिस्ट्रेस, अपनी मालकिन मिसेस पम्फ्रे की लैप में, गोदी में जाकर के बैठ जाता है। तो ये हमारे फर्स्ट पोर्शन का आंसर हुआ। अब ये क्या पूछ रहा था कि what do you think will happen now, अब उसके बाद क्या हुआ होगा, तो इसका आंसर क्या है कि I think Mrs Pumphrey will pamper him by her affection. I think हमें ऐसा लगता है कि जो मिसेस पम्फ्रे थी उसे अपने अफेक्शन से, अपने लाड़ प्यार से उसे पैम्पर करेंगी, उसे बिगाड़ देंगी। Next question, do you think it is a real life episode, real life episode और मोर फिक्शन? आपको क्या लगता है कि ये जो है, ये जो स्टोरी हमने पढ़ी ट्रिकी की, तो ये एक रियल लाइफ एपिसोड है, वास्तविक लाइफ की कोई कहानी है, या मोर फिक्शन, या कोई सिंपल सी कोई ऐसी इमेजनरी कहानी है, और it is a mixture of both, या ये इन दोनों चीज़ों का मिक्सचर है। Answer is the story is real life episode. जो ये स्टोरी है एक रियल लाइफ एपिसोड है। हाउएवर, फिर भी something might have been added to make the narrative interesting. तो ये एक रियल लाइफ एपिसोड है, लेकिन फिर भी, uh, something might have been added, कुछ चीज़ें इसमें एडिट, ऐड की गई हैं, जोड़ी गई हैं to make the narrative interesting. Narrative का यहाँ पर मतलब है स्टोरी, स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए कुछ चीज़ें माइट हैव बीन एडेड, जोड़ी गई हैं।
Next question is, do you think there are also parents like Mrs Pumphrey? आपको क्या लगता है कि क्या मिसेस पम्फ्रे की तरह पेरेंट्स भी होते हैं? कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं क्या जो मिसेस पम्फ्रे की तरह होते हैं? And the answer is yes, there are parents like Mrs Pumphrey, they too much pamper their children. तो हाँ, मिसेस पम्फ्रे की तरह पेरेंट्स भी होते हैं जो कि अपने चिल्ड्रन को पैम्पर करते हैं, बहुत ज़्यादा लाड़ प्यार से उन्हें बिगाड़ देते हैं, स्पॉइल कर देते हैं। Next question is, what would, what would you have done if you were. अब यहाँ पे कुछ सिचुएशन दी गई हैं, कंडीशंस दी गई हैं और आपको बताना है कि what would you have done, आप क्या करते, if you were, यदि आप होते, यदि आप इस जगह पर होते तो आप क्या करते। और जो फर्स्ट कंडीशन है वो क्या दी गई है, a member of staff in Mrs Pumphrey's household. आप यदि मिसेस पम्फ्रे के हाउस, हाउस होल्ड स्टाफ में होते, आप उनके घर के सदस्य होते, उनका जो, अ, उनके यहाँ जो सर्वेंट थे, जो मेड थे, आप यदि उनके स्टाफ में होते तो आप क्या करते। और जो सेकेंड कंडीशन है वो दी गई है, अ, what would, sorry, a neighbour. Second condition दी गई है कि आप यदि उनके नेबर होते, उनके पड़ोसी होते तो आप क्या करते। अ, next, what would your life have been like in general. और ये भी पूछा गया है कि इन कंडीशंस में आपकी लाइफ नॉर्मली जनरली वो कैसे होती, किस तरह का जीवन आप जीते। And the answer is, answer is, uh, first condition थी, फर्स्ट क्या था कि यदि आप उनके स्टाफ में मेंबर होते, तो इसका आंसर है कि if I had been a member of staff in Mrs Pumphrey's household, यदि हम how-, Mrs Pumphrey के घर के स्टाफ के मेंबर होते, उनके जो मेड हैं, जो सर्वेंट हैं, तो हम क्या करते, I would have advised her to give Tricki light food. तो मैं, हम उन, उसे ये एडवाइस करते कि वो ट्रिकी को लाइट फूड, हल्का भोजन खाने के लिए दे, ये हम उसे एडवाइस करते। I would have advised her to give Tricki light food. और जो सेकेंड कंडीशन थी वो क्या थी कि यदि हम उसके, उनके नेबर होते तब क्या करते। तो if I had been her neighbour I would have advised her not to take Tricki to veterinary surgeon. यदि हम उनके नेबर होते, हम उनके पड़ोसी होते, तो हम उन्हें ये एडवाइस देते कि, अ, ट्रिकी को वेटनरी सर्जन के पास लेकर के ना जाएं। आगे ये भी पूछा गया था कि हमारी लाइफ जो है जनरली कैसे होती, तो उसका आंसर है कि in general my life would have been a normal life. तो हाँ, जो हमारी लाइफ होती वो एक नॉर्मल लाइफ होती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, uh, what would you have done if you were in narrator's place. What would have you done, आप क्या करते, इफ यदि, you were in narrator's place, आप यदि नरेटर यानी वो जो डॉक्टर थे मिस्टर हैरियट, आप यदि नरेटर की प्लेस पर होते, अ, मिस्टर हैरियट की जगह पर होते, तो what would have you done, आप क्या करते। तो आंसर इसका हमारा जो है वो शुरू होगा यहाँ से, इफ से।
इफ़ से हम अपना आंसर शुरू करेंगे और यू की जगह हम आई लिख देंगे, क्योंकि क्वेश्चन पे वो आपसे पूछ रहा है पर आंसर आप कर रहे हो तो यू की जगह आपको आई लिखना है। If I were in narrator's place, ये पोर्शन हमारा क्वेश्चन पे है। If I were in narrator's place I would have done the same thing as he did. I would have done the same thing, वही चीज़ें करता एज ही डिड, जैसा उनने किया। तो if I were in narrator's place, यदि मैं नरेटर की जगह पर होता तो I would have done the same thing as he did, तो मैं वही करता जो नरेटर ने किया।